Hello students, welcome to the online classes of R L Academy. Students, upon twelfth English compulsory and literature में राइटिंग चैप्टर कर रहे थे और राइटिंग चैप्टर में article writing and speech writing दोनों को साथ साथ यानी कि अपन ने स्टार्ट कर रखा है। तो speech writing में अपन कुछ टॉपिक्स पर स्पीच सीख चुके हैं, स्पीच लिखने का तरीका भी सीख चुके हैं। आज की video में अपन एक नए टॉपिक पे स्पीच सीखेंगे और ये जो टॉपिक है वो एग्ज़ाम की दृष्टि से कंपलसरी और लिटरेचर दोनों स्टूडेंट्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसलिए स्पीच को आप लास्ट तक ज़रूर वॉच करें, अच्छी तरह से समझें और सारे के सारे स्टूडेंट्स इस स्पीच को लर्न करें। एग्ज़ाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। तो देखिए, सबसे पहले एक क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपन क्या करते हैं, स्पीच लिखेंगे। क्वेश्चन इस तरह से रहेगा कि you are Raina या रंजीत, आप कौन हो, रैना या रंजीत हो, ऑफ class ट्वेल्थ, और आपकी class कौन सी है, ट्वेल्थ class की है। You read a topic, आपने एक टॉपिक पढ़ा, अबाउट किसके बारे में, your duty, आपकी duty as a citizen of India, India के सिटीजन के रूप में, नागरिक के रूप में आपकी duty इन ए बुक, एक बुक के अंदर, कि आप रैना या रंजीत हो, आपकी class ट्वेल्थ है और आपने एक टॉपिक पढ़ा है। किस, क्या टॉपिक, किसके ऊपर पढ़ा है, your duty, आपका क्या कर्तव्य है एज ए सिटीजन, नागरिक के रूप में ऑफ इंडिया, यानी इंडिया के नागरिक के रूप में आपका क्या कर्तव्य है, इन ए बुक, एक बुक के अंदर आपने ऐसा पढ़ा है। तो अब आपको करना क्या है, राइट ए स्पीच, आपको एक स्पीच लिखना है इन हंड्रेड वर्ड्स, सौ शब्दों के अंदर। लिटरेचर वालों को वन फिफ्टी वर्ड्स के अंदर यानी कि लिखना है। ऑन किस टॉपिक पे, my duty as a citizen of a India. Topic क्या रहेगा कि मेरा कर्तव्य as a citizen of India, citizen means नागरिक, यानी कि इंडिया के नागरिक के रूप में मेरा क्या कर्तव्य है। तो स्टूडेंट्स बता चुका हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, इसमें लापरवाही बिल्कुल नहीं करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूँ, स्पीच लिखोगे तो आप टाइटल लिखोगे my duty as a citizen of a India. नए पेज पे आपको, आपको लिखना है, कैपिटल लेटर में लिखे और इसको आप अंडरलाइन कर दीजिए। उसके बाद एक लाइन छोड़िए, सबको यानी एड्रेस कीजिए जो भी आपका स्पीच सुन रहा है। तो देखिए सबसे पहले आप क्या लिखोगे, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी या गुड मॉर्निंग एवरीवन, जो भी है वो आप लिख दीजिए। उसके बाद देखिए ये स्टार्टिंग का आपको एड्रेस करना है जो आपका स्पीच सुन रहा है। थोड़ा सा अलग लिखने की कोशिश की है, छोटा भी है। तो क्या है, honourable members of the jury, यानी जूरी के यानी सम्माननीय सदस्य, या जो भी यानी कि जूरी है, पंचायत है, उसके सम्माननीय सदस्य, respected teachers and dear audience, ये लिख दीजिए। या जो पहले मैं आपको लिखवा चुका हूँ वो लाइन लिख दीजिए, honourable chief guest, respected principal sir, worthy teachers, my dear friends, ये सारी लाइन आप लिख सकते हो। उसके बाद नई लाइन में आपको अपने बारे में लिखिए क्या लिखा है, आई रेना या रंजीत, आप जो भी हो वो अपना नाम लिख दीजिए। ऑफ class ट्वेल्थ यानी class twelfth of government senior secondary school Alsisar, ये अपनी स्कूल का नाम दे दिया। अब आगे क्या लिखोगे कि today I am going to express, आज मैं जा रहा हूँ एक्सप्रेस करने या जा रही हूँ एक्सप्रेस करने माई व्यूज़, मेरे ओपिनियन ऑन किस पे, my duty as a citizen of India. जैसे मैंने लिखा है आप इस तरह से लिख दीजिए, हर वर्ड का पहला अक्षर है वो कैपिटल कर दीजिए, उसको एपोस्ट्रोफ में बंद कर दीजिए। इतने में मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप फॉर्मेट लर्न कर चुके हो। अब देखिए आप कैसे लिखोगे। अब इसको यानी कि दो पैराग्राफ में यानी कि मैंने लिखा है, तो सबसे पहले देखिए इसमें आप नई लाइन से लिखिए, डियर फ्रेंड्स, प्रिय दोस्तों, every person has some duties, कि प्रत्येक पर्सन के कुछ ड्यूटी होती है, कोई भी पर्सन होता है उसकी कुछ ड्यूटी होती है एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी होती है। At every stage of life, जीवन की प्रत्येक स्टेज पे, यानी कि लाइफ के प्रत्येक स्टेज पे प्रत्येक व्यक्ति के यानी कुछ ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है। तब आगे आप क्या लिखोगे, आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो तो आप बता दीजिए I am a student at present, मैं वर्तमान में क्या हूँ, स्टूडेंट हूँ। एंड I believe that, और मैं विश्वास करता हूँ कि every student had has some duties, कि प्रत्येक स्टूडेंट की क्या होती है, कुछ ड्यूटीज़ होती है। टुवर्ड्स किसके प्रति, his nation, अपने राष्ट्र के प्रति, किसका मतलब नेशन मीन्स देश के प्रति। तो कहने का मतलब कि ये दोस्तों every person has some duties, कि प्रत्येक व्यक्ति की कुछ ड्यूटीज़ होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है at every stage of life, जीवन के प्रत्येक स्टेज पे। अब आगे क्या लिखोगे, I am a student, मैं कौन हूँ, स्टूडेंट हूँ, एट प्रेजेंट वर्तमान में, एंड I believe that, और मैं विश्वास करता हूँ कि every student has some duties, कि प्रत्येक स्टूडेंट की कुछ ड्यूटीज़ होती है, टुवर्ड्स किसके प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति, अपने देश के प्रति। The future of country, country का जो फ्यूचर है, भविष्य है, वो डिपेंड्स ऑन the students, किसके ऊपर डिपेंड करता है, स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड करता है। स्टूडेंट जैसा होगा वैसा ही भविष्य होगा। So they should study hard, इसलिए यानी कि स्टूडेंट को क्या करना चाहिए उसकी, अब आप स्टूडेंट हो तो आपका कर्तव्य यही है देश के प्रति कि आप स्टडी हार्ड करो, क्योंकि आप जित जैसा पढ़ोगे वैसा ही देश बनने वाला है, तो देश का भविष्य आपके ऊपर यानी कि निर्भर है। तो इसलिए यानी कि उसे स्टडी हार्ड करना चाहिए and excel in their fields of study, और अपना जो फील्ड्स ऑफ स्टडी है, स्टडी का जो क्षेत्र है उसमें एक्सेल लाना चाहिए, उत्कृष्ट यानी प्रदर्शन दिखाना चाहिए। क्योंकि स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, they can bring, वो ला सकते हैं ड्रास्टिक मतलब भीषण चेंज, यानी चेंज ला सकते हैं, बदलाव ला सकते हैं, एंड बूस्ट अप बढ़ा सकते हैं द स्पीड ऑफ डेवलपमेंट, यानी डेवलपमेंट की जो गति है उसको बढ़ा सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, देश का भविष्य स्टूडेंट्स पे यानी कि निर्भर है, इसलिए स्टूडेंट को क्या करना चाहिए, should try hard, study hard, यानी कि स्टडी हार्ड करनी चाहिए और excel in their fields of study, और अपना फील्ड्स ऑफ स्टडी में एक्सेल लाना चाहिए, यानी कि उत्कृष्ट यानी प्रदर्शन करना चाहिए।
और स्टूडेंट है वो क्या कर सकते हैं, they can bring a drastic change, मतलब क्या है, भीषण वर्तमान यानी बदलाव ला सकते हैं स्टूडेंट्स। और boost up, boost up means यानी वो बढ़ा सकते हैं द स्पीड ऑफ डेवलपमेंट, यानी कि विकास की गति स्टूडेंट यानी कि बढ़ा सकते हैं। वो कैसे बढ़ेगी, जब स्टूडेंट यानी कि हार्ड स्टडी करेगा। अब अगले पैराग्राफ में ये तो आपके स्टूडेंट के रूप में कर्तव्य हो गया। अब देखिए आपको यानी कि किस रूप में यानी कि कर्तव्य है। अब आप यानी स्टूडेंट के बाद आप क्या है, देन एज ए सिटीजन यानी नागरिक के रूप में। उसके बाद एज ए नागरिक के रूप में आपको क्या करना है, ही मस्ट वर्क ऑनेस्टली, कि उन्हें क्या करना चाहिए, ईमानदारी से काम करना चाहिए नागरिक के रूप में, ठीक है। यानी स्टूडेंट लाइफ के बाद ही मस्ट रिस्पेक्ट, और क्या करना चाहिए उसे, उसे रिस्पेक्ट करना चाहिए, आदर करना चाहिए, and follow the constitution of his country, कि अपने देश का जो संविधान है उसका रिस्पेक्ट करना चाहिए और फॉलो करना चाहिए। जो जो संविधान कहता है, मतलब देश के संविधान के अनुसार उन्हें काम करना चाहिए। और अगली बात देखिए स्टूडेंट, वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, कि preserving and promoting country's art, language and culture. और यानी कि नागरिक के रूप में आपको प्रिजर्व करना होगा, मतलब क्या है, संरक्षण करना होगा और प्रमोट करना होगा, बढ़ाना होगा कंट्री की, देश की कला, संस्कृति और भाषा को, कला, भाषा और संस्कृति को प्रमोट करना होगा और उसका संरक्षण करना होगा। Is also a noble trait of a citizen, ये भी क्या है, एक सिटीजन की यानी कि एक अच्छी ट्रेट है, एक अच्छी विशेषता है। तो कहने का मतलब क्या है, एज ए सिटीजन के रूप में आप अच्छा काम करें ईमानदारी से और जो संविधान है उसकी पालना करें। और आपको क्या करना है, देश की कला संस्कृति है उसको बढ़ाना है, उसका यानी संरक्षण करना है। और उन्हें क्या करना चाहिए, he should stand by his nation in crisis, कि क्राइसिस की हालत में, संकट की हालात में उसे नेशन के साथ खड़ा रहना चाहिए, देश के साथ खड़ा रहना चाहिए। तो he should stand by his nation in crisis, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद आप क्या लिखोगे कि ही शुड आल्सो ट्राई, और स्टूडेंट को क्या ट्राई करना चाहिए, to maintain harmony and peace, कि वो मेंटेन कर रखे, हार्मोनी एंड पीस मतलब अमन और चैन यानी बनाए रखे इन सोसाइटी के अंदर। और साथ ही थस इस प्रकार से वी ऑल शुड ट्राई, हम सबको ट्राई करना चाहिए to be good citizen of our country, यानी कि हमारे देश का अच्छा नागरिक बनने की ट्राई करनी चाहिए। सो, इसलिए आई टेक एन ओथ, मैं एक ओथ लेता हूँ, एक शपथ लेता हूँ टुडे आज दैट की I will be a noble citizen of India, कि मैं क्या बनूंगा, यानी कि देश का महान नागरिक बनूंगा। उसके बाद आप लाइन छोड़ करके क्या लिख दीजिए students, thank you very much लिख दीजिए। तो कहने का मतलब उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आ गया होगा। फिर भी जल्दी में मैं आपको एक दो मिनट में थोड़ा सा इसका हिंदी अर्थ और बता देता हूँ जो मेन मेन लाइन्स है। तो पहले तो आप स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट के रूप में आपकी क्या जिम्मेदारी बनती है वो लिख दीजिए, और उसके बाद आपकी जिम्मेदारी नागरिक के रूप में क्या है। तो डियर फ्रेंड्स या students, every person has some duties. प्रत्येक व्यक्ति की कुछ ड्यूटी होती है, जिम्मेदारी होती है प्रत्येक स्टेज ऑफ लाइफ यानी जीवन की प्रत्येक स्टेज में। और मैं कौन हूँ, स्टूडेंट हूँ प्रेजेंट में, और मैं विश्वास करता हूँ कि प्रत्येक स्टूडेंट की भी क्या होती है, यानी ड्यूटी होती है अपने देश के प्रति। और क्योंकि फ्यूचर ऑफ कंट्री है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, स्टूडेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। इसलिए स्टूडेंट को हार्ड स्टडी करनी चाहिए और साथ ही स्टूडेंट है वो क्या ला सकता है, यानी कि भीषण चेंज ला सकता है और जो डेवलपमेंट की जो गति है उसको बढ़ा सकता है। उसके बाद नागरिक के रूप में आपको ईमानदारी से काम करना चाहिए, संविधान है उसकी रिस्पेक्ट और फॉलो करना चाहिए और जो हमारे देश की कला संस्कृति है उसको बचाना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए और साथ ही उसे देश के साथ खड़ा रहना चाहिए संकट की घड़ी में। और उसे क्या करना चाहिए, समाज के अंदर हारमोनी एंड पीस यानी कि अमन और चैन बनाए रखना चाहिए। और इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, यानी कि एक अच्छे नागरिक होने का फ़र्ज़ है वो निभा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स आपको स्पीच अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर आपको video अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.